बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome students, welcome to my YouTube channel. Students, आज हम class 9 mathematics का चैप्टर नंबर 10, इसका theorem नंबर 10.1.2 प्रूव करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, थ्योरम की स्टेटमेंट होती है, और पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसको आपने गौर से पढ़ना होता है, यहाँ से समझना होता है। हमारे पास स्टेटमेंट क्या है इसकी, रीड करते हैं इसको। If two angles of a triangle are congruent, क्या मतलब है इसका कि कोई ट्रायंगल है उसके दो एंगल्स जो है आपस में बराबर हैं, then the sides opposite to them. अब यहाँ पे किसकी बात आ रही है, उसके बाद साइड्स की, ठीक है। साइड्स क्या होती हैं, लाइंस होती हैं। अपोजिट टू देम, उनके मुखालिफ, किसके मुखालिफ, एंगल्स के मुखालिफ, आर आल्सो कंग्रुएंट। तो क्या कहना चाह रहा है स्टेटमेंट्स में कि अगर हमारे पास एक ट्रायंगल के दो एंगल्स आपस में बराबर हों, तो ये हमारे पास एक ट्रायंगल है, इसमें हमारे पास दो एंगल्स हैं बी सी, तो यहाँ पे अगर आप सी एंगल को देखें तो सी के अपोजिट कौन सी साइड है, ये वाली साइड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बी के अपोजिट कौन सी है, ये वाली साइड है। वो कहता है अगर ये दो एंगल बराबर हैं तो हमने प्रूव करना है कि ये वाली साइड्स भी क्या है, आपस में बराबर है। तो सिंपल सा काम है, बहुत ही शॉर्ट थ्योरम है। स्टार्ट करते हैं इसको। पहला काम क्या करना होता है, हमने स्टेटमेंट के थ्रू अपने डायग्राम बनानी होती है। तो हमारे पास क्या गिवन है स्टेटमेंट में, एक ट्रायंगल बनानी है हमने सिंपल सी। तो आपने क्या करना है, एक सिंपल सी ट्रायंगल बना लेनी है। तो क्या करेंगे इसके लिए, हम नीचे बेस ड्रा करेंगे। सबसे पहले ट्रायंगल की एक बेस ड्रा कर लें और उसके बाद आपने इसको ट्रायंगल को कंप्लीट करना है। तो ये हमारे पास जो है ट्रायंगल की बेस आ गई। इसको आपने जो है इस तरीके से क्या नाम देना है, इसको बीसी का नाम दे दें इसको। ये बेस है हमारे पास, और ऊपर आपने कोई पॉइंट लेना है यहाँ पे दरमियान में, कोशिश करें यहाँ पे हम पॉइंट लेते हैं एक, ठीक है। तो हमारे पास ट्रायंगल क्या बन जाएगी, ये एक हमारे पास ट्रायंगल बन जाएगी। इसको आप मिला दें इस पॉइंट को बी से भी और सी से भी, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, ट्रायंगल यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे अक्सर बच्चों का सवाल होता है कि हमने डायग्राम जो है पेपर के अंदर कैसे बनानी है, लेड पेंसिल से बनानी है या हमने क्या करना है इसको पेन से बनाना है। तो पहले आप प्रैक्टिस में लेड पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, बट कोशिश करें कि पेपर के अंदर आपने इसको पेन से ड्रा करना है या मार्कर से, ठीक है, क्योंकि बाज़ औक़ात होता है कि लेड पेंसिल वाली मिट जाती है या नज़र नहीं आती, तो आपने कोशिश करनी है कि आपने इसको पेन से ड्रा करना है। हमारे पास ट्रायंगल आ गई। अब उसने क्या कहा था, हमारे पास दो एंगल जो है इसके कंग्रुएंट हैं, बराबर हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एंगल बी और एंगल सी को हम लेते हैं कंग्रुएंट, यानी ये आपस में क्या है, बराबर है। तो ये डायग्राम बन चुकी है, हमारे पास ट्रायंगल ए बी सी है। तो हमारे पास नेक्स्ट हेडिंग है गिवन। इसमें क्या होता है, हमारे पास जो चीज़ गिवन होती है, यहाँ पे हमारे पास क्या गिवन है, दो एंगल्स बराबर हैं, तो आपने क्या लिखना है, simply in triangles A B C angle B is congruent to angle C, यानी एंगल बी किसके बराबर है, सी के बराबर है। उसके बाद हमारे पास प्रूव क्या करना है, हमने प्रूव हमने करना है कि हमारे पास जो साइड है ए बी, ये क्या है, ए सी के बराबर है। हमने ये दो एंगल ड्रा किए हैं, एंगल सी के अपोजिट कौन सी साइड है, ये वाली ए बी साइड है, और एंगल बी के अपोजिट कौन सी है, ये वाली साइड ए सी साइड है। हमने इनको बराबर प्रूव करना है, ए बी बराबर है ए सी के। तो यहाँ पे आपने क्या लिखना है, ए बी ऊपर लाइन सेगमेंट की अलामत है, इस कंग्रुएंट टू ए सी।
अब आते हैं कंस्ट्रक्शन पे। कंस्ट्रक्शन में हमने क्या करना है, हम इसको इस तरह से प्रूव नहीं कर सकते, हम क्या करेंगे, कुछ इसके साथ कोई ना कोई ट्रिक करेंगे। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे जो थर्ड एंगल हमारे पास रिमेनिंग था उसको हमने यहाँ पे जो है बाइसेक्ट करना है, ठीक है, डिवाइड करना है इसको दो बराबर हिस्सों में। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसके बिल्कुल दरमियान में एक लाइन ड्रा करते हैं और लाइन कौन सी होगी, ये डॉटेड लाइन होगी, क्योंकि हमने ये काम कंस्ट्रक्शन में किया है, खुद से की है, तो आपने क्या करना है, ये डॉटेड लाइन शो करनी है। तो हमारे पास क्या होगा, जो लाइन आ रही है दरमियान से, हमने इस एंगल को जो है बाइसेक्ट किया है, एक हमारे पास एंगल ये वाला बन जाएगा और दूसरा हमारे पास क्या बन जाएगा, ये वाला एंगल बन जाएगा, ठीक है। इस पॉइंट को आपने क्या नाम देना है, यहाँ पे जो लाइन आ रही है वाली, इसको आपने डी का नाम दे देना है। तो ये हमारे पास डायग्राम अब कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे ये एंगल हमारे पास बराबर है क्योंकि हमने इस एंगल को बाइसेक्ट किया है। यही काम हमने लिखना है कंस्ट्रक्शन के अंदर जो हमने खुद से की है। क्या लिखा हुआ है, draw the bisectors of angle A. हमने क्या करना है, इसका बाइसेक्टर ड्रा करना है, यानी इस एंगल को, पूरे एंगल को दो पार्ट में डिवाइड कर देना है, ठीक है। और क्या लिखा हुआ है आगे, of angle A meeting B C, कहाँ मिल रहा है, वो बी सी लाइन के ऊपर मिल रहा है एट पॉइंट डी। हमने इसको मिला दिया बी सी लाइन के साथ डी पॉइंट के ऊपर। तो ये हमारे पास diagram given to prove and construction complete हो चुकी हैं और यहाँ तक आपके चार नंबर होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं इसके मेन प्रूफ की तरफ, और मेन प्रूफ से पहले हम देखते हैं कि हमने इसको प्रूफ कैसे करना है। सबसे पहले फिर हम यही क्या करें आप कि हमने क्या प्रूव करना है और कैसे प्रूव करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपके माइंड में ये वाला स्केच आ जाता है तो थ्योरम आपको ईजी लगता है, जल्दी से याद भी हो जाता है। तो अपने पेपर में क्या करना है, सबसे पहले रफ पे जाके यही काम लिख लेना है कि हमने इस थ्योरम को किस तरीके से प्रूव करना है, कौन सा लॉ यूज़ करना है, ठीक है, और उसके मेन पॉइंट राइट कर लेने हैं। बाकी ये काम जो है सेटिंग वाला आपने बाद में करते रहना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। हमने क्या करना है, इन दो साइड्स को आपस में बराबर करना है। तो ये हमारे पास देखें तो इस लाइन लगाने से हमारे पास दो ट्रायंगल्स बन चुकी हैं, ठीक है, एक ये वाली और एक ये वाली ट्रायंगल। तो अगर हम इन दो ट्रायंगल्स को आपस में बराबर साबित कर दें तो ये वाली हमारी जो साइड्स हैं ये वाले बराबर हो जाएंगी। यानी हमने क्या करना है यहाँ पे, इन ट्रायंगल को, हमारे पास ट्रायंगल कौन सी है, एक ए बी डी है और एक ए सी डी है, इसको आपस में बराबर साबित करना है, कंग्रुएंट शो करना है। उसके बाद हमने करना कैसे है इसको प्रूव, हमने यहाँ पे एक थ्योरम यूज़ करना है, लॉ यूज़ करना है। हमारे पास एक रूल है कि अगर ट्रायंगल की कोई सी तीन चीज़ें आपस में बराबर हो जाती हैं दो ट्रायंगल्स की, तो हमारे पास क्या होती है, ट्रायंगल कंग्रुएंट होती है। तो हमने क्या करना है यहाँ पे, वो तीन चीज़ें फाइंड करनी है कि कौन कौन से हमारे पास यहाँ बराबर हो सकती हैं। हमारे पास सबसे पहले तो ये हमारी लाइन है, ये वाली ए डी, जो दोनों ट्रायंगल्स के आपस में कॉमन है, सांझी है, ठीक है। तो ये बराबर हो जाएगी A D is equal to A D, सांझी दीवार जिस तरह होती है दो पड़ोसियों की बराबर होती है, तो ये हमारे पास कॉमन है तो ये बराबर हो जाएगी। उसके बाद हमने ये लिखा हुआ है गिवन में कि एंगल बी किसके बराबर है, एंगल सी के बराबर है, ठीक है, ये हमारे पास आ जाएगा गिवन में। उसके बाद हमने जो बाइसेक्टर ड्रा किया ये वाला, ये वाला एंगल हमारे पास क्या हो जाएंगे, दोनों बराबर हो जाएंगे। तो हमारे पास तीन चीज़ें पूरी हो गई, इसका मतलब है कि हमारी ट्रायंगल जो है कंग्रुएंट शो हो सकती हैं। तो सिंपली हमने एक साइड लेनी है और दो एंगल्स लेने हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, एक टेबल बनाना है, प्रूफ लिखना है ऊपर और दो कॉलम बना लेने हैं, एक स्टेटमेंट्स का लेफ्ट साइड पे और एक रीजंस का।
तो हम क्या करने जा रहे हैं, सबसे पहले इन दो ट्रायंगल्स को आपस में मुताबिकत देखनी है, इनकी इनकी कॉरेस्पॉन्डेंस देखनी है। तो क्या लिखना है आपने, in triangle A B D and in triangle A C D, इनके आपस में क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस है, ठीक है। ये अलामत लगा देनी है आपने, ये कौन सी अलामत है, कॉरेस्पॉन्डेंस की अलामत है। इन्हें हम आप, आपस में इनको क्या करने जा रहे हैं, रिलेट करने जा रहे हैं, बराबर शो करने जा रहे हैं। उसके बाद आपने तीन चीज़ें पूरी करनी है, कौन कौन सी, एक हमारे पास ए डी है ये वाली, एक हमारे पास ये वाला एंगल है और एक ये वाला एंगल है। तो यही लिखा हुआ है A D line segment is congruent to A D. Reason क्या है हमारे पास, ये कॉमन है, पहले बता चुका हूँ। उसके बाद simple angle B is equal to angle C, ये हमारे पास गिवन में आ जाएगा, ठीक है। और थर्ड चीज़ कौन सी है, हमारे पास ये वाला एंगल है। इसको लिखना कैसे है, आप ये दो एंगल बन रही हैं, तो वैसे तो हमारे पास एंगल ए है, लेकिन ये दो हिस्सों में बन गया, तो हम क्या करेंगे, इसको अलग पढ़ेंगे, इसको अलग पढ़ेंगे। तो हमारे पास जो ये वाला एंगल लेफ्ट वाला है, ये क्या बन रहा है, बी ए और डी के दरमियान बन रहा है, ठीक है। हमेशा जो है जहाँ पे एंगल बन रहा होता है वो नाम सेंटर में आता होता है, angle B A and D, एक एंगल ये बन गया। और हमारे पास नेक्स्ट कौन सा है, एंगल सी ए डी, ये वाला एंगल, ठीक है। तो इनको आपने क्या करना है, बराबर लिखना है। तो हम लिखेंगे angle B A D is congruent to angle C A D. ये हमारा काम कैसे आया है, कंस्ट्रक्शन से, हमने खुद कंस्ट्रक्ट किया है। हमने एंगल ए का बाइसेक्टर ड्रा किया था, तो बाइसेक्टर क्या करता है, एंगल को दो बराबर हिस्सों में तकसीम करता है, तो हमारे पास ये बराबर हो गई। अब ये हमारे पास तीन चीज़ें जो है प्रूव हो चुकी हैं, पहली साइड, दूसरा एंगल और तीसरा भी एंगल, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास तीन चीज़ें हैं, एक साइड है और दो एंगल्स हैं। यहाँ हम अप्लाई कर सकते हैं साइड एंगल एंगल पोस्टुलेट या साइड एंगल एंगल थ्योरम। तो तीन चीज़ें बराबर होगी ट्रायंगल्स की, इसका मतलब क्या हुआ, देयरफॉर ये हमारे पास अलामत है तीन डॉट वाली, therefore triangle A B D is congruent to triangle A C D. हमारे पास ट्रायंगल ए बी डी किसके बराबर हो चुकी है, ट्रायंगल ए सी डी के बराबर हो चुकी है। आ, इसकी रीज़न क्या है हमारे पास, साइड एंगल एंगल, यहाँ पे लिखा होगा S A A is congruent to S A A, यानी एक ट्रायंगल की साइड और दो एंगल्स दूसरी ट्रायंगल की साइड और दो एंगल के बराबर हो जाएं तो हमारे पास क्या होती है, ट्रायंगल्स कंग्रुएंट होती हैं। अब ये हमारे पास ट्रायंगल जो है कंग्रुएंट शो हो चुकी हैं। अब हम चलते हैं अपने असल काम की तरफ। हमने प्रूव करना था कि हमारे पास ये जो साइड्स हैं एंगल के अपोजिट ये वाली बराबर हैं। तो जब ये ट्रायंगल्स आपस में बराबर हो गई, ये वाली ए बी डी और ए सी डी, इसका मतलब इनकी हर चीज़ आपस में बराबर है, तीनों साइडें बराबर हैं और तीनों एंगल्स बराबर हैं, तो हमारा काम हो चुका। हेंस क्या लिखेंगे हम कि हमारे पास जो ए बी है वो ए सी के बराबर है, hence A B is congruent to A C. इसकी रीज़न क्या है, हमारे पास क्या है, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स हैं किसकी, ऑफ कंग्रुएंट ट्रायंगल्स। अगर ट्रायंगल्स के आमने सामने वाली साइड को देखें, अगर वो कंग्रुएंट है तो ट्रायंगल्स उनके आमने सामने वाली साइड भी क्या होती हैं, बराबर होती हैं, हर चीज़ बराबर होती है, एंगल बराबर होते हैं, साइड्स भी बराबर होती हैं। तो ये हमारे पास क्या हो चुका है, प्रूव हो चुका है। हमने यही प्रूव करना था कि अगर दो एंगल्स कंग्रुएंट हों तो उनके सामने वाले जो साइड्स हैं वो भी क्या होती हैं, आपस में बराबर होती हैं, कंग्रुएंट होती हैं। सो स्टूडेंट्स, ये बिल्कुल शॉर्ट सा थ्योरम है, बिल्कुल ईजी है। I hope so आपको समझ आ गया होगा। ये अक्सर एमसीक्यूज में आ जाता है या जो है शॉर्ट क्वेश्चन में प्रूव आ जाता है, तो ये आपने कर लेना है, बहुत ईजी है। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, इसका नेक्स्ट theorem 10.1.3 प्रूव करेंगे। वो ज़रा बड़ा है, लेंथी है, लेकिन इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि आपको बिल्कुल ईजी तरीके से, आसान तरीके से समझा सकूँ। सो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ, क्लास फेलोज के साथ।
और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel.